सब्जियां तो आपने कई बार बनाई होगी और कई तरीके से खाई भी होगी। तोरी की सब्जी इस तरीके से बनाकर देखिएगा, आपको सुबह ब्रेकफास्ट में बहुत आसानी होगी। आज मैं आलू और तोरी की जो रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ, सुबह ब्रेकफास्ट में पराठों के साथ ये आलू और तोरी की सब्जी मिल जाए ना, भूख दुगनी बढ़ जाती है इस तरीके की सब्जी पराठों के साथ खाने से। नमस्कार फ्रेंड, मैं हूँ संगीता और आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपकी अपनी रसोई में। आशा करती हूँ आज की रेसिपी आपके लिए हेल्पफुल होगी। रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा फैमिली और फ्रेंड के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो चलिए बनाते हैं सुबह ब्रेकफास्ट में इस तोरी और आलू की सी टेस्टी सी सब्जी को। यहाँ पर मैंने ना आलू तोरी सारी सब्जी वेजिटेबल कट कर लिए। तो चलिए गैस की तरफ चलते हैं। गैस पर मैंने यहाँ पर कढ़ाई ली है, गैस कर देते हैं ऑन। और अब इसमें जो मैं इस्तेमाल कर रही हूँ तेल का, तो वो है सरसों का तेल। सरसों के तेल के साथ आलू और तोरी की सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी जाती है। तो सरसों के तेल को हम एक दो आने तक अच्छे से पकने देंगे और उसके बाद इसमें आलू फ्राई करेंगे। सबसे पहले आलू हमने पूरे फ्राई करना है, यानी कि 95% तक इनको अच्छे से फ्राई करना है। तोरी बहुत कच्ची होती है, बहुत जल्दी बन जाती है। आलू को पकने में थोड़ा सा समय ज़्यादा लगता है, तो आप सबसे पहले यहाँ पर आलू को फ्राई कीजिएगा। बस दो चम्मच बड़े यहाँ पर मैंने सरसों के तेल का इस्तेमाल किया है। थोड़ा सा इसको ढक्कन लगा लेंगे ताकि ये सॉफ्ट हो जाए, जल्दी हो जाए। तब तक अब आटा वगैरह गूंद लीजिएगा। सब्जी हमने सब कट कर ली है। आलू को ना अच्छे से फ्राई कीजिएगा, पूरा फ्राई कर दीजिएगा। अब हम इसको निकाल लेते हैं। के बाद जितना तेल बचा है ना, उसमें हम ऐड करेंगे यहाँ पर बारीक कटा हुआ लहसुन, साथ में यहाँ पर प्याज भी ऐड करेंगे। इनको हम अच्छे से चला लेंगे, बस इसका कच्चापन जाना चाहिए। ऐड करेंगे एक मैं यहाँ पर रफली कट करी हुई मिर्ची भी डाल दूँगी, यानी कि ज़्यादा बारीक मैंने इसको नहीं रखा है। तीखा अपने कम और ज़्यादा अपने हिसाब से भी कर सकते हो। बाद में यहाँ पर ड्राई वाला मसाला भी डालेंगे, तब भी हमारे यहाँ पर मिर्च का पाउडर पड़ेगा। तो हल्का सा नमक भी ऐड करेंगे और ये यहाँ पर सॉफ्ट करने में भी बहुत आसानी और हेल्प भी करेगा। जब ये हल्का सा पक जाए, यानी कि इनका जो कच्चापन है वो चला जाएगा। अब इसमें ऐड करेंगे हम यहाँ पर टमाटर। टमाटर दो मैंने बड़े साइज़ के कट कर रखे हैं। टमाटर का अपना ही एक फ्लेवर भी होता है, इसका जो खट्टापन होता है ना, वो थोड़ा सा स्वीट खट्टा होता है, एकदम खट्टा नहीं होता है जैसे जैसे नींबू वगैरह का होता है। यहाँ पर दो बड़े साइज़ के टमाटर ले और पल भी थे। अब ऐड करेंगे यहाँ पर सिंपल सा धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और हल्दी पाउडर, चाट मसाला, गरम मसाला ज़रूर से ऐड कीजिएगा। चाट मसाला ज़रूर से नहीं है ना तो यहाँ पर आप अमचूर पाउडर का इस्तेमाल करेंगे ताकि सब्जी में अच्छा सा अपना फ्लेवर भी देगा और बहुत अच्छा टेस्ट भी बना देता है सब्जी को। तो अमचूर कोई भी सब्जी को यहाँ पर स्वादिष्ट बना लेता है। ऐड कर देंगे तोरी। यहाँ पर दो पतली तोरियों का इस्तेमाल किया था, बहुत ही ज़्यादा कच्ची थी, उसका हमने छिलका हटा लिया, बारीक से कट कर लिया। तोरी बहुत जल्दी पक जाती है। यहाँ पर आप इसको स्टीम भी करोगे ना हल्का सा यहाँ पर, तो इसमें ज़्यादा समय नहीं लगता, बहुत जल्दी पक जाती है। इसलिए हमने आलू को यहाँ पर पहले ही फ्राई कर लिया था। पानी मैंने ऐड किया है एक कप के बराबर, ताकि यहाँ पर जो मसाले हैं ना अच्छे से कोट हो जाए तोरी के साथ और तोरी भी अच्छे से पक जाए। मसालों के साथ यहाँ पर तोरी भी पक जाएगी। तो हमने थोड़ा सा कवर कर लिया था, इसको चला लेंगे फिर से, और चलाने के बाद फिर इसको थोड़ा सा कवर कर लेंगे ताकि जो मसाले हैं ना टमाटर भी गल जाएंगे और तोरी भी अच्छे से यहाँ पर मसालों के साथ कोट हो जाएगी।
तो थोड़ी देर बाद हम ढक्कन खोलेंगे तो ग्रेवी भी कम हो गई और मसाले बहुत अच्छे से पक गए हैं। कवर करने से बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो जाता है, कुकिंग बहुत फास्टली होती है। ऐड करेंगे यहाँ पर आलू। तो ऑलरेडी यहाँ पर फ्राई हो चुके हैं और ये पक भी चुके हैं। बस ग्रेवी के साथ इसको मिलाना है और तोरी के साथ अच्छे से यहाँ पर मिल जाएंगे। हमने ऐसा नहीं किया ना, टमाटर को मसालों के साथ अलग से नहीं पकाया, हमने तोरी को भी साथ में डाल दिया था ताकि यहाँ पर तोरी भी और टमाटर भी एक साथ यहाँ पर अच्छे से पक जाए और टमाटर भी पूरी तरह यहाँ पर गल भी जाएंगे। मैं कई बार तोरी की अलग सब्जी भी बनाई है, तोरी की अलग अलग सब्जी भी अच्छी होती है। सिंपल से तोरी तोरी के साथ बिना मसालों के साथ में तोरी तोरी की सब्जी जैसे हम भिंडी वगैरह बनाते हैं उसी तरीके की बनती है। बहुत जल्दी बन जाती है क्योंकि बहुत कच्ची होती है तोरी। तोरी भी कई तरीके की आती है मार्केट में, तो आप बहुत ही कच्ची वाली तोरी का इस्तेमाल करें सब्जी बनाने के लिए। सब्जी तो बन के तैयार हो गई है, बहुत अच्छे से इसमें मसाले भी कोट हो रखे हैं। हमने इसको कवर करके पका लिया था और सिंपल से मसालों से हमने इसमें इसमें ऐड किए हैं तो सारे मसाले मिल गए हैं। और जो सरसों का तेल है ना, उसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर जाता है, तो सुबह पराठों के साथ ही सब्ज़ी बहुत ही अच्छी लगती है। वैसे तो आप इसको दिन में लंच में बना सकते हो या फिर रात को डिनर में। आलू और तोरी की ये सब्ज़ी बन के तैयार है, मिनटों में बन जाती है और सुबह रोटी या पराठों के साथ बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तोरी की कई तरीके की सब्ज़ी बनती है, ग्रेवीदार भी सब्ज़ी बनती है, उसको चावल के साथ हम इसे सर्व भी कर सकते हैं। इसमें भी हम थोड़ी सी ग्रेवी बढ़ाएंगे तो सेम टेस्ट आएगा सब्ज़ी का। आलू और तोरी की सब्ज़ी मैंने पहले भी आपके साथ शेयर की हुई है। तोरी की तरकारी, आलू तोरी की तरकारी मैंने बनाई थी, वो डाली थी, ग्रेवी वाली थी वो, उसे हम चावल के साथ सर्व कर सकते हैं। आज जो आलू और तोरी की सब्ज़ी मैंने यहाँ पर सूखी रखी है, वो सुबह ब्रेकफास्ट में रोटी और पराठों के साथ बहुत ही टेस्टी स्वादिष्ट लगती है। तो इसे आप पराठों के साथ या फिर सिंपल सी रोटी के साथ यहाँ पर इन्हें सर्व करें। मैं तो यहाँ पर इन्हें रोटी के साथ यहाँ सर्व कर रही हूँ। आशा करती हूँ आज की ये रेसिपी आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। रेसिपी अच्छी लगे तो इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा फैमिली और फ्रेंड के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। मिलते हैं एक ऐसी नेक्स्ट रेसिपी के साथ। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much friend.